Good morning all of you. आज हम सेल टॉपिक पढ़ेंगे। सेल टॉपिक के अंदर अपने बहुत से टॉपिक हो चुके हैं। हम डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर हमने समझ चुके हैं, क्लोरोप्लास्ट, माइटोकॉन्ड्रिया, न्यूक्लियस। फिर हम सिंगल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर के बारे में डिस्कस कर चुके हैं, endoplasmic reticulum, Golgi body, lysosome, जो गर्ल सिस्टम भी बनाता है। इसके साथ साथ हम माइक्रोबॉडीज़, माइक्रोसोम्स को समझ चुके हैं, प्रोक्सीसोम, ग्लाइऑक्सीसोम। और अब हम ऑर्गन समझते हैं cell wall. Cell membrane हमने समझी, यूनिट मेम्ब्रेन जो पाई जाती है, जो फास्फर, फास्फोलिपिड और प्रोटीन की बनी होती है, बाईलेयर होती है लिपिड की और प्रोटीन उसके चारों ओर पाई जाती है। एक यूनिटी के रूप में, एक यूनिट के रूप में वो काम करती है, इसलिए उसको यूनिट मेम्ब्रेन बोलते हैं। आज हम पढ़ेंगे नया टॉपिक cell wall, वो भी इंपॉर्टेंट है उसी की तरह का, Cell membrane की तरह। cell wall जो पाई जाती है, cell wall, cell wall mainly plant cell में इंपॉर्टेंट रूप से पाई जाती है, एनिमल सेल में ये एब्सेंट होती है। मतलब कि हम प्लांट और एनिमल सेल को डिफरेंस करें तो cell wall major organ होता है जिसको हम देखकर पहचान सकते हैं कि ये प्लांट सेल है, यदि cell wall प्रेजेंट है, और cell wall एब्सेंट है तो वो एनिमल सेल के रूप में आती है। प्लांट सेल के अंदर सबसे पहले कॉर्क सेल के रूप में रॉबर्ट हुक ने 1665 के अंदर सबसे पहले इस cell wall को देखा। उनको सेल ही दिखी, मतलब छोटे छोटे पार्ट पार्टीशन दिखे कॉर्क सेल को जब काटा, और उन्होंने डेड सेल देखी, ये भी इंपॉर्टेंट है। कॉर्क सेल डेड सेल थी। रॉबर्ट हुक ने 1665 के अंदर सबसे पहले उनको ऑब्जर्व किया। फिर धीरे धीरे इसके अंदर माइक्रोस्कोप में एडवांसमेंट आती गई तो इसके अंदर स्ट्रक्चर है वो देखी गई। मेनली सेल जो होती है उसकी जो वॉल्स होती है, सेल की जो दीवारें होती हैं वो दो प्रकार की वॉल से बनी होती है। एक वॉल को हम बोलते हैं प्राइमरी cell wall और दूसरी दीवार को हम बोलते हैं secondary cell wall. Primary cell wall और सेकेंडरी cell wall, यहाँ आपको डायग्राम दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर दो स्ट्रक्चर मेजर रूप से दिखाई दे रही हैं, एक तो प्राइमरी cell wall और दूसरी सेकेंडरी cell wall. तो ये डायग्राम है वो सेल को इस तरीके से देखा गया है और ये डायग्राम जो है वो सेल के लेयर्स को दिखाया गया है भी कौन कौन सी लेयर किस किस कंपोजिशन के अंदर पाई जाती है। तो हम इसको डिस्कस करते हैं cell wall में क्या क्या चीज़ पाई जाती है, cell wall क्या करता है। मेनली cell wall जो होती है वो वाटर परमेबल होती है जब तक उसके ऊपर डिफरेंट मटेरियल का डिपॉजिट न हो, मतलब कि ये वाटर के लिए पूरी तरह से परमेबल होती है, जल के अणुओं के लिए पूरी तरह से परमेबल होती है। लेकिन Cell membrane जो होती है वो सेलेक्टिवली परमेबल होती है। हमने पढ़ा था पिछले टॉपिक में Cell membrane, तो वो पूरी तरह से परमेबल ना होकर सेमी परमेबल होती है या उसको हम सेलेक्टिव परमेबल बोलते हैं। जबकि cell wall जो होती है वो पारगम्य होती है, इस प्रत्येक मॉलिक्यूल इसके आर पार जा सकते हैं, ये ज़्यादा नहीं करती जब तक उसके ऊपर डिफरेंट पदार्थों के अलग अलग मॉलिक्यूल्स जमा न हो, जब तक वाटर इम्परमेबल मटेरियल, मतलब कि जल अपारगम्य पदार्थ जब तक नहीं जमते हैं उसके ऊपर, ये सभी तरह के पदार्थों के लिए क्या होती है, ये पारगम्य होती है। तो स्ट्रक्चर देखते हैं हम। तो यहाँ पर primary cell wall, primary cell wall सभी सेल में पाई जाती है, मतलब कि जितनी भी सेल होंगी, मतलब कि हम बात करें मेरिस्टेमेटिक सेल जो भी होती हैं या जो विभाजन करने वाली सेल्स होती हैं, उन सभी सेल्स के अंदर जो नई सेल होती हैं जो बनती हैं उनके अंदर प्राइमरी cell wall होंगी ही होंगी, उसको हम बोलते हैं प्राथमिक कोशिका भित्ति। तो यहाँ पर उसको प्राइमरी cell wall बोलते हैं। प्राइमरी cell wall जो होती है वो तीन मटेरियल से बनी होती है लगभग, hemicellulose, cellulose और pectin. तीन पदार्थ होते हैं, hemicellulose, cellulose और pectin. Pectin हम समझेंगे अभी, middle lamella जब समझेंगे उसके अंदर। मेनली ये तीन मटेरियल जो होते हैं वो cell wall का निर्माण करते हैं, प्राइमरी cell wall का। अब डिफरेंस ये है कि hemicellulose की मात्रा यहाँ ज़्यादा होती है और cellulose की मात्रा जो होती है वो कम होती है। Cellulose और hemicellulose एक तरह के पॉलीसेकेराइड हैं, कार्बोहाइड्रेट के मॉलिक्यूल्स, एक चेन जो होती है, जैसे एक मॉलिक्यूल है C six H twelve O six, इनका एन मॉलिक्यूल आपस में मिलते चले जाते हैं और इसमें से वाटर मॉलिक्यूल माइनस होता चला जाता है। तो इस तरह से एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल के अनेक चेन जब बनती है तो वो चेन बनती है पॉलीसेकेराइड। तो एक तरह का क्या है, ये पॉलीसेकेराइड चेन होती है, एक बहुत लंबे ग्लूकोज के अणुओं की चेन होती है जो जल में अघुलनशील होती है, मतलब कि ये जल में इनसोल्यूबल होती है, इसके द्वारा पानी है वो इसके ऊपर कोई रिएक्शन नहीं करता, इनसोल्यूबल होती है। और ये मटेरियल बनते हैं cellulose और hemicellulose. कुछ स्ट्रक्चर का थोड़ा बहुत डिफरेंस होता है, वो स्ट्रक्चर का डिफरेंस हम बायोमोलिक्यूल चैप्टर के अंदर डिटेल में पढ़ेंगे। वहाँ पॉलीसेकेराइड, मोनोसेकेराइड, डाइसेकेराइड सब स्ट्रक्चर हम पढ़ेंगे। तो बायोमोलिक्यूल चैप्टर आपके 11th class के अंदर, तो वो हम अलग से पढ़ेंगे। तो यहाँ पर हम ये इतना समझ सकते हैं कि ये स्टार्च या पॉलीसेकेराइड, इसको हम स्टार्च के रूप में बोल सकते हैं, या स्टार्च या पॉलीसेकेराइड, ग्लूकोज के पॉलीसेकेराइड होते हैं जो आपस में जुड़कर ये चेन बनाते हैं। तो यहाँ hemicellulose की मात्रा ज़्यादा होती है और cellulose की मात्रा जो होती है वो कम होती है। साथ में pectin होता है, pectin भी हम पढ़ेंगे middle lamella जब हम समझेंगे उसके अंदर। तो ये मटेरियल जो बनता है वो प्राइमरी cell wall का होता है। अब सेकेंडरी cell wall उन भागों में बनती है, मतलब कि न्यूली फॉर्म सेल, जो नई कोशिकाएं बनती हैं वो प्राइमरी cell wall उसके अंदर बनेगी बनेगी। जो विभाजनशील कोशिकाएं होंगी या जो नई सेल होंगी उसके अंदर प्राइमरी cell wall बनेगी बनेगी। सेकेंडरी cell wall उन cell wall के अंदर, उन सेल्स के अंदर बनती है जो मैच्योर होती है।
मतलब कि जिनमें विभाजन रुक जाता है। प्राइमरी cell wall वाली सेल विभाजन करने वाली होती है, जो विभाजन करके अपने आकार को बढ़ा लेती है और वो मैच्योर हो जाती हैं। तो मैच्योर होने के बाद किसी एक पर्टिकुलर फंक्शन को पौधे के लिए परफॉर्म करती है। तो उनमें मैच्योरिटी आने का मतलब है कि उन मैच्योर सेल से बनी स्ट्रक्चर जो होती है वो सेकेंडरी cell wall होती है। उसके अंदर डिफरेंट मटेरियल cellulose, hemicellulose तो जमा होंगे ही होंगे, उसके साथ साथ वहाँ पर लिग्निन और सुबेरिन भी जमा हो जाएगा। अब सुबेरिन जो होता है वो वाटर इम्परमेबल होता है, लिग्निन जो होता है वो वाटर परमेबल होता है। तो ये तीन लेयर जल के लिए पारगम्य होती है। ये जब तक जम रही है तब तक वो cell wall जो होती है वो पानी के लिए पारगम्य होगी, लेकिन जैसे ही उसके ऊपर सुबेरिन जम जाएगा तो वो पार्ट जो होगा वो क्या हो जाएगा, वाटर इम्परमेबल हो जाएगा। मेनली हम एनाटॉमी 11th class के अंदर चैप्टर है जिसके अंदर पेरिसाइकल जो है वो पाया जाता है, एंडोडर्मिस पाई जाती है सेल के अंदर, उसके अंदर प्लांट्स के अंदर, स्टेम के अंदर, तो वो वहाँ पर हम पढ़ेंगे लेकिन इन सुबेरिन का क्या वहाँ पर रोल है। तो यहाँ पर ये तीनों लेयर जो होती हैं वो वाटर के लिए परमेबल है, जबकि ये लेयर जो होती है वो वाटर के लिए इम्परमेबल। यहाँ डिफरेंस क्या होता है, यहाँ cellulose की मात्रा प्राइमरी cell wall में कम है, जबकि यहाँ क्या होती है, ज़्यादा होती है। hemicellulose प्राइमरी cell wall में ज़्यादा है, वो सेकेंडरी cell wall में क्या हो जाता है, कम हो जाता है। सबसे अधिक मात्रा जो होती है लिग्निन की होती है। लिग्निन सबसे अधिक कहाँ पाई जाती है, सेकेंडरी cell wall में पाई जाती है। लिग्निन एक तरह का फैटी या एक तरह का प्रोटीन का मटेरियल, सॉरी कार्बोहाइड्रेट का मॉलिक्यूल है, जो क्या करता है अपने साथ पॉलीसेकेराइड की चेन को बना लेता है। तो ये primary cell wall, secondary cell wall, primary cell wall, difference यहाँ लिखा हुआ है। cellulose यहाँ भी है, cellulose यहाँ भी है, यहाँ cellulose की मात्रा ज़्यादा है, यहाँ cellulose की मात्रा कम है। hemicellulose प्राइमरी cell wall में ज़्यादा है, सेकेंडरी cell wall में कम है। लिग्निन और सुबेरिन सेकेंडरी cell wall का स्पेसिफिक करेक्टर होता है, प्राइमरी cell wall के अंदर लिग्निन सुबेरिन नहीं पाई जाती। यहाँ पर pectin, pectin क्या होता है, अब ये प्राइमरी और सेकेंडरी cell wall यहाँ पे स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है कि यहाँ पर जो प्राइमरी cell wall है वो एक ही लेयर की होती है। यहाँ पर मैंने एक ही लेयर की दिखाई डायग्राम के अंदर। Primary cell wall single layer structure होती है, इसके अंदर कोई विशेष पदार्थों का डिपोजिशन नहीं होता। सेल, cellulose, hemicellulose और pectin जो होती है आपस में, आपस में एक दूसरे के साथ गुंथी हुई स्थिति में होती है, और इसको हम कणाधान या कणाधान तरीके से ये क्या होती है, तैयार होती है प्राइमरी cell wall. जबकि सेकेंडरी cell wall जो होती है वो स्तराधान प्रक्रिया के द्वारा क्या होती है, इसका निर्माण होता है। तो बेसिक डिफरेंस है, primary cell wall single layer, secondary cell wall जो होती है तीन लेयर की पाई जाती है। कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जिनके अंदर टर्सरी cell wall पाई जाती है, और ये cell wall पाए जाने वाले प्लांट होते हैं जिम्नोस्पर्म।
जिम्नोस्पर्म के अंदर टर्सरी cell wall पाई जाती है, जिसके अंदर और ज़्यादा मात्रा में मटेरियल्स का जमाव है वो शुरू हो जाता है। अब बात करें middle lamella की। middle lamella वो पार्ट होता है जिसके द्वारा एक सेल दूसरी सेल से चिपकती है, या ये कहें कि एक तरह का ये गोंद होता है, एक जेल लाइक स्ट्रक्चर होती है जिसके अंदर middle lamella पाई जाएगी। इस तरह से यदि दूसरा सेल बनाऊं तो दूसरा सेल इस प्रकार से इसके साथ जुड़ेगा, इस तरह से दूसरा सेल जुड़ जाएगा। उसके बाद इसके साथ क्या आ जाएगा, यहाँ पर ये प्राइमरी cell wall की स्ट्रक्चर आ जाएगी, ये प्राइमरी cell wall की स्ट्रक्चर आ गई। उसके बाद सेकेंडरी cell wall की स्ट्रक्चर हम बनाएं तो ये सेकेंडरी cell wall की स्ट्रक्चर भी यहाँ पर तीन लेयर आ रही है, तीनों लेयर बना देंगे यहाँ पर। ये सेकेंडरी cell wall है, ये सेकेंडरी cell wall इस तरह से, ये सेकेंडरी cell wall आ गई। उसके बाद टर्सरी cell wall है, सॉरी सेकेंडरी cell wall का दूसरा पार्ट है, सेकेंडरी cell wall का दूसरा पार्ट एस टू इस तरह से आ जाएगा सेकेंडरी cell wall. ये जो पार्ट है इस तरह से दिखाई दे रहा है आपको, ये पार्ट मैंने यहाँ बना दिया। उसके बाद एस थ्री, एस थ्री भी क्या होगी, इस प्रकार से बनेगी, तो ये एस थ्री आ गया यहाँ पर इस प्रकार से। तो middle lamella की पोजीशन जो होती है वो क्या है, दो निकटवर्ती सेल के साथ क्या करती है, वो आपस में एक दूसरे के साथ उसको चिपकाने का काम करती है। ये इसका निर्माण कब होगा, देखो middle lamella, middle lamella ये स्ट्रक्चर आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है, middle lamella है। इस तरह से आगे से आगे सेल जो होती हैं आपस में एक दूसरे के साथ क्या होती हैं, जुड़ती चली जाती हैं। तो middle lamella, primary cell wall, S one, S two, S three secondary cell wall और बीच में फिर Cell membrane, ये मेम्ब्रेन है और अंदर का पार्ट जो है वो उसको ल्यूमन बोलते हैं। ल्यूमन मीन्स जब सेल डेड हो जाती है तो अंदर का भाग खोखला रह जाता है, उसे हम ल्यूमन बोलते हैं। जब तक सेल जीवित है तब तक वो सेल के अंदर सेल साइटोप्लाज्म अंदर के मटेरियल काम करेंगे, लेकिन जैसे ही सेकेंडरी cell wall बन जाती है तो अंदर का मटेरियल cell wall का, सॉरी जो सेल का है वो ख़त्म हो जाता है और खोखली कैविटी के रूप में काम करता है, जो जाइलम और फ्लोएम का निर्माण कर दी है। और जो क्या करेगी इसके द्वारा, फिर जाइलम और फ्लोएम बन जाएगा तो वो क्या करेगी, फूड मटेरियल का पार्टिसिपेशन करेगी या फिर वाटर का ट्रांसपोर्ट करेगी। जाइलम वाटर का ट्रांसपोर्ट करेगी, जबकि जो फ्लोएम है वो फूड मटेरियल का ट्रांसपोर्ट करेगी। तो ये जो ल्यूमन है इसका मतलब ये डेड सेल है, क्योंकि सेकेंडरी cell wall जब बन जाती है, क्योंकि ये पूरी तरह से क्या है, लिग्निन सुबेरिन है, पूरी तरह से इम्परमेबल हो जाती है। सुबेरिन जब इसके ऊपर चारों ओर जम जाता है तो सुबेरिन जम जाने के कारण ये मटेरियल जो है वो किसी भी तरीके से सेल के अंदर रोक देती है, उसे बैरियर के रूप में काम करती है। वाटर बैरियर लेयर होती है, तो वाटर बैरियर लेयर है, मटेरियल अंदर नहीं पहुंचा तो अंदर का मटेरियल डेड हो जाता है, तो वो खाली कैविटी को हम क्या बोलते हैं, ल्यूमन। और जब तक सेल जीवित है उसके चारों ओर क्या होगी, वो Cell membrane होगी। Cell membrane भी फिर खत्म हो जाएगी तो ल्यूमन रह जाएगा। तो एक तरह का क्या होता है, ये cell wall जो होती है तीन लेयर सेकेंडरी लेयर की पाई जाती है, S one, S two, S three, और बीच का पार्ट जो होता है वो खाली होता है। ये डायग्राम मैंने बता दिया। अब बात करें middle lamella की। middle lamella जो होती है उसके अंदर pectin रिच होता है ये। तो कब बनता है ये, जब सेल डिवाइड करती है। मान लो एक सेल ये है, एक सेल बनी, एक सेल में न्यूक्लियस था, उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद इससे दो सेल बनी, मतलब कि यहाँ पर दो सेल बन गई, इसी सेल से दो सेल बनी और इससे डिवीजन हुआ। तो सबसे पहले क्या बनेगा इसके अंदर, middle lamella बनेगा। इसके चारों ओर cell wall तो होगी होगी ये सभी, इस तरह cell wall तो होगी होगी, ये cell wall तो होगी। तो यहाँ ये न्यूक्लियस का मटेरियल भी डिवाइड हो गया। तो सबसे पहले जो पार्ट बनता है जब सेल डिवाइड करती है उसे हम बोलते हैं middle lamella, जो pectin की बनी होती है। धीरे धीरे इसके अंदर क्या जमा होने लगते हैं, कैल्शियम और मैग्नीशियम मटेरियल इस cell wall के ऊपर जमा होने शुरू हो जाते हैं और एक जेली जैसी स्ट्रक्चर, मतलब कि एक गोंद जैसी स्ट्रक्चर बना लेता है, जो कैल्शियम प्लस मैग्नीशियम पेक्टी, पेक्टेट की बनी होती है। तो middle lamella जो होती है वो कैल्शियम और मैग्नीशियम पेक्टेट की बनी होती है। और ये कब बनती है, जब सेल डिवाइड कर रहा होता है। अब धीरे धीरे इसमें क्या आती जाती है, हार्डनेस आती जाती है, जैसे जैसे इसके ऊपर मटेरियल मैग्नीशियम और कैल्शियम के पेक्टेट जमा होने शुरू हो जाते हैं। तो ये क्या करता है इसको हार्ड, मतलब कि पहले क्या होता है, ये सॉफ्ट होती है, लेकिन जैसे ही कैल्शियम और मैग्नीशियम जमे इसके द्वारा क्या हो जाता है, ये हार्डनेस हो जाती है। और जब हम फ्रूट को लेते हैं तो फ्रूट पकी हुई स्थिति में जब वो फ्रूट पूरा ग्रीन पार्ट में होता है फ्रूट, तो वो हार्ड होता है, लेकिन जैसे जैसे वो पकना शुरू हो जाता है तो फ्रूट सॉफ्ट हो जाता है। इसका मतलब जो कैल्शियम, जो pectin है वो डिजोल्व होना शुरू हो जाती है। फ्रूट के अंदर उसका सॉफ्टनेस होने का मतलब क्या होता है, उसका जो pectin है वो डिजोल्व होना शुरू हो जाता है। तो कंपटीशन एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि फलों के पकने का या फलों के सॉफ्ट होने के कारण क्या होता है, middle lamella में पाया जाने वाला pectin हार्डनेस से सॉफ्टनेस की तरफ या कठोरता से कोमलता की तरफ उसमें परिवर्तन हो जाता है, जिसकी वजह से वो क्या हो जाता है, फ्रूट सॉफ्ट हो जाता है। तो यहाँ पर ये जो मेन cell wall है ये स्ट्रक्चर के अंदर पाया जाता है। इसके साथ साथ कुछ और cell wall के डिपोजिशन होते हैं। ये सभी डिपोजिशन जो होते हैं वो cell wall को अंदर की तरफ पाए जाते हैं, मतलब कि लिग्निन, सुबेरिन, cellulose, hemicellulose, इस तरह के मटेरियल जो होते हैं वो cell wall के अंदर पाए जाते हैं। इसके साथ साथ सेल के ऊपर जो बाहर की तरफ, जो सनलाइट की तरफ होता है, वहाँ पर एक मटेरियल और पाया जाता है जिसको बोलते हैं क्यूटीन, जो वैक्सी होता है। इसका बनाता है क्यूटीन, जिसको हम बोलते हैं क्यूटिकल। इसको हम क्या बोलते हैं, क्यूटिकल। ये क्या करती है, ये बाहर के जो एक्सपोज एरिया होता है या जो बाहर के वातावरण के साथ जो डायरेक्ट टच में होता है, उस पार्ट में क्या पाया जाता है, क्यूटिकल पाया जाता है। और क्यूटिकल जो होता है वो इवेपोरेशन या वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया को धीमा कर देता है या बंद कर देता है। ये भी वाटर इम्परमेबल है, जल के लिए अपारगम्य होती है। तो इसके द्वारा क्या होता है, किसी भी तरीके से ये पानी को बाहर निकलने से रोक देता है। वाष्पोत्सर्जन जब होता है तो रेगिस्तान में पाए जाने वाले पत्तियों के ऊपर क्यूटिकल ज़्यादा पाया जाता है। यदि हम आक के पौधे को, जिसको आकड़ा बोलते हैं, आक के पत्तियों को देखें तो ऊपर की पत्तियां बिल्कुल सपाट या चिकनी होती है। उस चिकने होने का कारण क्या होता है, उसके ऊपर क्यूटिकल एक वैक्स जैसा पदार्थ होगा। यदि उसको आप नाखून से थोड़ा कुरेदोगे तो उसके ऊपर थोड़ा हल्का हल्का मोम जैसा पदार्थ है वो नाखून में चिपक जाएगा। वो क्या होता है, एज ए क्यूटिकल या क्यूटीन ही होता है, जो वैक्सी होता है, जो इवेपोरेशन को रोक देता है। सुबेरिन, लिग्निन, ये हमने समझा, ये सभी किसके स्टार्च के होते हैं। ये अल्कोहलिक, अल्कोहल मटेरियल के बने होते हैं, जिसके अंदर phenolic acid plus glycerol, suberin में क्या पाया जाता है, फिनोलिक एसिड प्लस ग्लिसरॉल, इससे ये बना होता है। लिग्निन के अंदर भी लिग्निन और cellulose मिलकर क्या बनाते हैं, वुड पार्ट बनाते हैं, जो जाइलम का पार्ट होता है। लिग्निन और cellulose किसका पार्ट बनाएंगे, वुड का पार्ट बनाएंगे, जो लकड़ी की तरह का काम करेगा, जो लकड़ी जो पार्ट है, क्योंकि सेकेंडरी cell wall जब बन जाती है तो फिर धीरे धीरे सेल खत्म होना शुरू हो जाती है। अब यहाँ पर एक डायग्राम और बना हुआ है। यहाँ पर देखो ये middle lamella है, प्राइमरी cell wall है, secondary cell wall S one, S two, S three है। कहीं कहीं पर ऐसा होता है कि सेकेंडरी cell wall कहीं कहीं पर डिपॉजिट होना रुक जाती है, केवल प्राइमरी cell wall तक वो निर्मित रहता है। मतलब कि प्राइमरी cell wall तो सभी सेल के अंदर पाई जाएगी, लेकिन जैसे जैसे इसके ऊपर ये मटेरियल डिपॉजिट होना स्टार्ट हो जाएंगे, मैच्योर होंगे, तो वहाँ पर सेकेंडरी cell wall बनेगी। लेकिन कुछ पार्ट ऐसा होता है जहाँ पर सेकेंडरी cell wall नहीं बनती। प्राइमरी cell wall तो बनी हुई है लेकिन सेकेंडरी cell wall नहीं बनी। इस पार्ट को हम बोलते हैं पिट या गड्ढा या गर्त। इसे हम क्या बोलते हैं? पिट, गड्ढा या गर्त। अब इस गड्ढे के सामने यदि वहाँ पर दूसरा गड्ढा है, मतलब कि दूसरा पिट है, तो वो सिंपल पिट जो होगा उससे आसानी से मटेरियल का आदान प्रदान हो जाएगा। वहाँ प्लाज्मोडेस्मेटा भी होगा, डेस्मोट्यूब्यूल्स भी होंगे, तो आसानी से मटेरियल का आदान प्रदान कर देंगे। लेकिन यहाँ पर यदि एक तरफ तो सेकेंडरी cell wall नहीं बनी लेकिन दूसरी तरफ सेकेंडरी cell wall बन गई, इस तरह के पिट को हम बोलते हैं ब्लाइंड पिट, अंध गर्त या अंधा गर्त, क्योंकि इस मटेरियल से यहाँ तक तो ये कनेक्शन हो जाएगा, क्योंकि प्राइमरी cell wall तो परमेबल है, सेकेंडरी cell wall के मटेरियल जब यहाँ पर डिपॉजिट होते हैं तो वो इम्परमेबल हो जाता है। तो इधर ये पार्ट क्या वो इम्परमेबल है, तो यहाँ इस पार्ट के इस टाइप के गड्ढे को हम क्या बोलते हैं, ब्लाइंड पिट। और यहाँ पे पिट है तो primary cell wall, middle lamella, फिर प्राइमरी cell wall, फिर सेकेंडरी cell wall इधर नहीं है, तो यहाँ पर दोनों तरफ से क्या होते हैं, मटेरियल्स का आदान प्रदान आसानी से हो जाता है। तो ये स्ट्रक्चर, ये स्ट्रक्चर और ये स्ट्रक्चर बिल्कुल इसमें क्लियर दिख रहा है कि cell wall के अंदर किस प्रकार से मटेरियल अपने आप को डिपॉजिट करते हैं, मटेरियल कौन-कौन से होते हैं। मेनली कंपटीशन एग्जाम में इनके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, किसकी मात्रा ज़्यादा किसकी मात्रा कम, और टर्सरी cell wall कहाँ पाई जाती है, एवोपरेशन को रोकने के लिए कौन सी लेयर पाई जाती है, वाटर परमेबल लेयर कौन सी है, इसके साथ साथ इसमें अनेक मटेरियल हैं वो डिपॉजिट किस प्रकार से होते हैं, प्राइमरी cell wall क्या है, सेकेंडरी cell wall क्या है, तो उन्हें डिफरेंस के हिसाब से क्या होते हैं क्वेश्चन कंपटीशन एग्जाम पूछे जाते हैं। तो ये है हमारा cell wall. अब हमारा साइटोस्केलेटन सिस्टम, मतलब कि अभी मेम्ब्रेन के ऑर्गन हमने पढ़ लिए, ऐसे सेल के ऑर्गन जिसके ऊपर मेम्ब्रेन पाई जाती है, डबल मेम्ब्रेन की स्ट्रक्चर हमने समझी, सिंगल मेम्ब्रेन की स्ट्रक्चर हमने समझ ली। अब हम समझेंगे मेम्ब्रेन लेस ऑर्गन, वो भी सेल के अंदर पाए जाते हैं, उनको हम डिटेल में समझेंगे NCERT की बुक के अंदर थोड़ा शॉर्ट में दे रखा है तो हम उसको डिटेल में समझेंगे कंपटीशन एग्जाम के लिहाज से। मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑर्गन है, हम सेंट्रियोल समझेंगे, हम राइबोसोम समझेंगे, हम सीलिया फ्लेजिला के बारे में समझेंगे, तो वो स्ट्रक्चर हम नेक्स्ट क्लास में समझेंगे। आज के लिए इतना ही है। अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।